नमस्कार आप देख रहे हैं प्रभाद कबर जारखन में कोरोना की रफतार थमने का नाम नहीं ले रही है बीते 24 घंटे में 872 नए मामने सामने आये हैं बीते 24 घंटे में 13 लोगों की मौत हो गई इसके साथ ही कोरोना से मरने वालों की संख्या 310 हो गई है फालात ये हैं कि राज्जी की बड़ी हस्तियां भी कोरोना की चपेट में आती जा रही है स्वास्थि मंत्री बनना गुपता कोरोना पॉजटी पाए गए हैं शुकरवार शाम को पूर्व सीएम, स्वीवू सौरेन और उनकी पतनी कोरोना पॉजटी पाए गए अब कृशी मंत्री बादल पत्रलेख भी कोरोना पॉजटी पाए गए हैं 19,186 मरीज ठीक हो चुके हैं, राज्य में एक्टिव केस की संख्या 9,607 है शनिवार को राची में 117 मामलों में से 48 मामले रिम्ज से सामने आए हैं संकर्मितों में रिम्ज के डॉक्टर और करमचारी भी शामिल है राची नगर निगम की लौज शाखा में शनिवार को एक करमी कोरोना पॉजटी पाए गए हैं राज्य पाल ने राजभवन में तैनात सभी सुरक्षा करमियों की कोरोना जाँच का आदेश दिया था इसके बाद सदर अस्पताल राची के सहयोग से राजभवन में तैनात सभी सुरक्षा करमियों की कोरोना जाँच हुई पिछले 24 घंटे में पूर्वी सीमभूम में कोरोना संक्रमन से 7 लोगों की मौत हुई है जबकि हजारी बाग और राची में 2-2 मौत हुई है वही कोड्रमा और बोकारों में एक-एक कोरोना संक्रमित की जान गई है राज़ में कोरोना की जाँच बढ़ाने का लक्ष तय किया गया है संक्रमितों की पहचान के लिए 16 जिलों में इस्पेशल ड्राइब शुरू किया गया है अभियान 5 सितंबर तक चलेगा उन जिलों में जादा फोकस रहेगा जहां संक्रमितों और जाँच की संख्या कम है 16 जिलों में प्रती दिन 14,124 लोगों की जाँच का लक्ष निर्धारिक किया गया है आर्टी पीसी आर से 6134, ट्रूनेट से 1890 और रैपिट एंटिजन कीट से एक सट सो लोगों की जाँच प्रती दिन करने का लक्ष तै किया गया है इस रिपोर्ट में फिलाल इतना ही जारखंड और विहार समेत तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहे प्रभात खबर के साथ ये वीडियो स्टोरी आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा